ही गाईज वस्ट अब तो कैसे हैं आप सब लोग विलकम बैक तुए और वून चैनल दीपा ग्यादव सायस अकेडमी विलकम टू दी डेली हिंदू न्यूज एंड एडिटोरियल एनालेसस ऑफ 18 जुलाइट 2020 तो गाईज आज 18 जुलाइट 2020 और है सेटर डे देखेंगे साथ जो हम एडिटोरियल कर डिसकेशन करते हैं उसका बैक्ग्राउंड अनलेसस चाहिए क्योंकि UPSC में the main thing is how you link the static portion with the current affairs यानि कि सबसे main काम यह है कि static portion को आप current affairs से कैसे link करते हो तो static portion जित्ती भी current affairs है आते हैं आप पर उसका static portion चाहिए तो उसके लिए आपको क्या करना ह है डाउलोड करना है telegram telegram डाउलोड करने के बाद search box में type करना है तीपक यादव IAS Academy आप देख सकते हैं यहाँ पर click करोगे तो नीचे join का option आ रहा होगा नीचे join कर लेना क्योंकि आपको daily basis पे जो है articles दिये जाते हैं daily basis पे notes दिये जाते हैं उसका background analysis जैसे कि news में हमारा environment impact assessment है आज तो हम उसके बारे में discuss करेंगे यह सारी चीज़े उसके बारे में article में नहीं है लेकिन उसका background analysis पूछा जाएगा वह यहाँ पर present है तो यह सारी चीज़े आपको दी जाएंगी जित्ते भी notes है यह सारी आप जाकर ले सकते हैं और यह सारी चीज़े बिल्कुल free of cost है जी हाँ यहाँ यहाँ आपर आपसे कोई चार्ज बगरा पे नहीं करा जा रहा है यह सारी चीज़े बिल्कुल free of cost हैं जाकर आप जॉइन कर सकते हैं इसमें आपको कुछ नहीं करना है सिर्फ और सुरिफ जॉइन करना है और जो link है इसका टेलिक्राम का वो मैंने description में दे कर दिये जाते हैं तो गाइस आगे बढ़ने से पहले अभी तग आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे रड़ गलर का बटन आ रहा होगा सब्सक्राइब कर देना एक छोड़ा सा खाली जाएगा कुछ ही नहीं जाता है सब्सक्राइब करने में हाँ पर आप को एक छोड़ा से क्लिक करना है तो गाइस प्लीज क्लिक करके अपना लव और सपोर्ट और जादे दिखाएए यहाँ पर इस चैनल में तो बढ़ते हैं आगे देखते हैं हमारे लिए कौन को सी न्यूज है इंपोर्टन आज के दा हिंदू में from the viewpoint of UPSC और बागी various comedy exams के व पॉलूशन उसको करने के लिए कम करने के लिए कुछ स्टेप उठाया है अब यहाँ पर इस टेप तो उठाया है लेकिन यहाँ पर हम यह थोड़ना याद रख सकते हैं आप जो में चीज है वो किसने उठाया है NGT ने और NGT की full form क्या है National Green Tribunal अब यहाँ पर सबसे में च स्टेप उठाया है कौन सी बॉड़ी ने तो आप यहाँ पर इसके बारे में जानना आपके लिए काफ साथ जरूरी हो जाता है तो सबसे पहले जलते हैं NGT के बारे में जानने के लिए National Green Tribunal Act 2010 यह एक्ट है Parliament of India के द्वारा जो की enable करा था और यहाँ पर इसका main काम किया इस NGT करता है ठीक है यह एक्ट मतलगा न NGT करता है यह मैं एक्ट समझा रहा हूँ आपको बट और सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह बॉड़ी क्यों आई क्यों कि यहाँ पर आर्टिकल 21 यह बताता है कि जो जितने भी परसन है यहाँ पर उनकी प्रोडेक्शन आफ लिबर्टी का उनकी यान की अपने पूरी पूरी लिबर्टी का हक है और अपनी जो लाइब उसको जो प्रोडेक्शन है उसको भी करने का यहाँ पर आर्टिकल 21 में कहा गया है कि हमकी लाइक कर जाएगा जो कि यहाँ पर एस जो सिटीजन आफ इंडिया है वह एक राइट यहां पर right to a healthy environment एक healthy environment वे रहने का पूरा-पूरा हक है हर किसी person का तो guys इसको follow करते हुए यह जो constitution का हमारा article है इस article को follow करते हुए यहां पर यह body बनाई गई NGT जो कि यहां पर यही काम कर रही है इस समय और क्या काम कर रही है जितने भी environmental issues है उनसे निपटने के लिए हमारी यह body काम करती है like pollutions यह सारी चीज़े हो गई जो सबसे important चीज़े जो यहां पर इसका जो है NGT का headquarter का पर है वो हमारा new Delhi में चले चलिए आओ जाए यहां पर newspaper पर देखते हैं और क्या हमारी important है next है हमारी important बढ़ते हैं आगे सब highlight कर रहा है तो guys यह highlighted newspaper ही आपको दिया जाएगा आप जाके highlighted newspaper ले सकते हैं ठीक है telegram से download कर सकते हैं now अब आता है हमारा page number six पे that is editorial editorial काफी जादे important होता है from the viewpoint of UPSC for mains as well as prelims के point of view से भी important होता है बट जो other pages होते हैं apart from editorial जैसे हमने भी NGT cover गया editorial का अलावा जो pages होते हैं वो भी काफी जादे important होते हैं हमारे prelims के point of view से prelims से काफी सारे questions बनते हैं वहां से तो guys we should not skip that papers वहाँ पे हम लोगों को वो जो papers उनको skip नहीं करना चाहिए हम लोगों यह नहीं होता कि बहुत से उतरा सिर्फ editorial पढ़ लेते हैं नहीं हम prelims के point of view से भी cover करना है prelims mains दोनों साथ में prepare करना है तो guys यहाँ पर हम लोग पूरा news paper cover करेंगे पूरा news paper cover करना चाहिए तो इन दोनों article को discuss करेंगे हम ठीक है यह वहाँ आर्टिकल है हमारा ground zero आता है Sunday को important नहीं होता Saturday को ठीक है ग्रांड-0 आता है important नहीं होता जो important होता है उसके बारे में बता दिया जाता है आपको ठीक है तो editorial के बारे में discuss करते हैं सबसे पहला जो हमारा article है इरान टाइज नीड अक्वाइट डिप्लोमेसी जो भी डेली वेसिस पे न्यूज अनलेसिस देख रहा है मेरा और काफिस अच्छे अच्छे कॉमेंट्स भी आते हैं आप लोगों के आपका इतना लव और सपोर्ट बनाएने के लिए बहुत बहुत थैंक्यू लेकिन यहाँ पर जो भी डिली वेसिस पेनलिस देखता है उन्हें पता होगा इरान और इरान और इंडिया के बीच में जो क्या चल रहा है उसके बारे में मैंने समझाया था तो इसके बारे में पता होगो जो चाबार पोर्ट को रिलेटेड चाबार पोर्ट को लेकर जो बाते चल रही ह तो आज मैं इसको basic से समझाने वाला हूँ बने रहना और ध्यान से सुनना यहाँ पर इस पूरे के पूरे article के बारे में तो जो Iran ties है वो काफी साथ है यहाँ पर भी ज़रूरत है quite diplomacy की तो उसके बारे में बात करेंगे इंडिया को जो है यहाँ पर continue करना चाहिए अपना जो इरान से जो relation है ties को continue करने चाहिए क्योंकि इंडिया को आगे help होगी ठीक है वो आगे हम बात करेंगे चैनल को भी help हो सकती है तो इहाँ पर continue रखना चाहिए इरान को भी help हो सकती है तो दोनों को continue रखने चाहिए अपने relations तो उसका ज़एदे फायदे हो सकते हैं तो उसके बारें बात करेंगे सबसे पहले तो हम आते हैं इसके basic के उपर अभी बात क्या है जो इरान और इंडिया है दोनों के बीच में यहाँ पर 2016 में sign हुआ था एक agreement जिसमें की कहा गया था पहली बात तो एक चाहबार port है इरान में ठीक है जो की इंडिया ने develop किया है अभी चलते हैं हम लोग अभी भी आपको अगर नहीं समझ मायगा तो चलते हैं पहले हम लोग map के उपर ठीक है map में पहले दिखते हैं हम लोग कंपैरिजन इंडिया हमारा यहां पर है during अर यह जो है यह यह area ठीक है आप देख सकते हैं यह ऊपर क्लेर हो गया अब चलते हम लोग यहाँ पर अभी हाँ पर फूरा जो है बिसिक से समझेंगे सबसे बड़ी बात हुआ क्या है अब जो इरान और इंडिया की बात है अब हुआ क्या था 2016 में यह जो इंडिया ने यहां पर चावारपूर डेवलेप किया है 2016 में डेवलेप नहीं किया है यहां पर इंडिया ने क्या है यहां पर आप देख सकते ह जारी थी कि इंडिया जो है इंडिया ने कहा कि यहां पैसा देगा इंडिया इरान को की रेलवे लाइन बनाने के लिए यहां पे फंड वगरा करेगा रेलवे लाइन कहा तक बनानी थी चाबार पोर्ट से जाहिदान तक आप यहां पे जाहिदान देख सकते हैं यहां पर रे अब इरान ने कहा कि जो इंडिया है उसको वो बाहर कर देगा इस हमारे प्रोजेक्ट से जो इंडिया इरान का रेलवे प्रोजेक्ट है इससे बाहर कर देगा और बाहर कर दिया है ऐसा कहना है लेकिन किस तरीके से बाहर किया गया है अब यहाँ पर आर्टिकल में समझेंगे हम थोड़ी बहुत बात है जो कि important है वहाँ newspaper में ठीक है तो बात यह यह सिदा सा पंड़ा यह है कि यहाँ पर यह वाली railway line बनाने की बात हो रही थी उसके लिए fund दिया जाया था ठीक है दिया जाने की बात करी थी लेकिन fund अभी तक नहीं दिया गया और important चीज़े यहाँ पर और code थे ठीक है दो और बनाने के लिए जोगी एक partially complete हुआ है जायदान टु जरंज ठीक है जायदान टु जरंज थोड़ा बहुत complete हो चुका है उसके बाद जरंज टु दहरान यहाँ पर क्या है देलराम 218 km यह भी जो है यह पूरा का पूरा complete हो चुका है ठीक है तो यह सा यह भी याद रखिए 1380 km का इसका distance है अब चलते हैं हम लोग अपने newspaper के उपर और देखते हैं बात क्या है ठीक है अभी हमने पढ़ लिया यह सारी बाते वही लिखी है ठीक है जो कि हमने बिल्कुल अभी cover कर रहा है तो इस सारी बात हमने picture के थुरू cover कर लिया है अभी हम करा गया था 2008 में कितना पर यहां पर कितना cost लगा था 150 million dollar पैसा लगा था यहां पर जिसकी वज़े से यहां पर यह project करा गया ठीक है यह भी हां पर यह इंडिया के दौरा करा गया उसके बाद अब जो यह वाला project है कौन सा वाला चाबार से जाहिदान वाला इसको complete करना है तो इसको रिले कर बात है पूरी की पूरी तो सबसे पहले बात हगर हम बात करें जब 2015 में US ने कुछ sanctions लगे वे थे इरान के उपर उसको ease करें उसमें थोड़ा बहुत यहां पर ढील छोड़ी तो जो है हमारे नरेंद मोदी जी और यहां पर इरान के प्रेसिडेंट दोनो कर दिया इरान के उपर sanctions तो काफी जादे प्रेशर आ गया तब से यहां पर आप देखो के काफी सारी चीज़े आई काफी सारी प्रॉब्लम्स आई और US ने मना कर दिया कोई तेल वगरा भी नहीं लेगा बिल्कुल भी इरान से तो यहां पर इंडिया ने भी तेल वेल रो 400 billion dollar 400 not million it's billion billion dollar यहां पर दे रहा है तो इतना fund दे रहा है तो obviously यहां पर इरान को ज़रूरत पढ़ेगी अगर इतना fund दे रहा है साल साथ investment वगरा होगा बागी Iranian infrastructure के ओपर यह सारी चीज़े होंगी और सबसे बड़ी बात जब यहां पर US ने कहा दिया था कोई तेल वगरा न चाइना में ऐसी power है कि जो US को resist कर सकती है ठीक है वाकई में ऐसा है लेगन resist कर सकती है चाइना में ऐसी power है तो यहां पर इरान ने जरूरी समझा कि हाँ चाइना की जरूरत है इरान को ठीक है उसके बाद हम एक ही बात करें तो US ने announce कर दिया कि यहां पर UNSC United Nations Security Council यह कर देग ban Iranian acquisition conventional weapons जो यहां पर weapons वगरा बनाये जाते हैं उसके उपर इरान के उपर इन चीज़ को भी ban कर देगा वैसे ही काफी सारी चीज़े ban कर दी है यह हमारा UNSC का कहना था ठीक है UNSC अब यहां पर यह चीज़ important है यह है क्या United Nations Security Council यह चीज़ important है अब दिए current affairs तो आप cover कर रहे है बीच बीच में जो bodies वगरा यह आप cover करोगे तो आपका basic strength होगा सारी चीज़े clear हो जाएंगे अगर आप यहीं चीज़े cover नहीं करोगे तो आपको problems हो जाएंगे क्योंकि question यही से बनने है उसके बाद अगर हम बात करें United Nations Security Council की one of the six principal organ है United Nations की और यहां पर इसका काम क्या है जो पूरा का पूरा internationally peace को maintain शांती बनाए रखना security को maintain करके रखना इसका काम है और जैसा कि अभी हाँ को पता है यहाँ पर किती members होगे रहा है उसके बारे में जान लेता है this is the important thing सबसे बड़ी बात की आप से पूछ लिया जाए कितने members हैं तो security council में 15 members हैं जिसमें से 5 permanent members है वो 5 permanent members कौन कौन से हैं China, France, Russia, United Kingdom and United States of America these are the 5 members which are permanent on the UNSC अब बात करते हैं जो हमारे 10 non-permanent members हैं वो यहाँ पर बदलते रहते हैं ठीक है बदलते रहते हैं जैसे कि अभी यहाँ पर India है इंडिया ने अपनी seat ली है यहाँ पर इंडिया जीता है ठीक है अभी आपको पता ही हो करना चाहिए हम लोग को क्योंकि पाल्दू चीजें पढ़ने का time निया उसके बद यहाँ पर आप देखोगे सबसे बड़ी बात इंडिया को यहाँ पर क्या करना चाहिए इंडिया को जो है रिलेशन अपने मेंटेन करके रखने चाहिए सबसे बड़ी बात आप यहाँ प कम रहा थिके इंडिया कम हां से एरान से क्विकि यहां पे सेंक्शन बगद लगा थे रवाघे सब्सक्राइब आप हम कुछ बाते करें जैसे हमारा politic डहीं के उस की बात करें उसके बात हमने कर ली अब चाएना और इरान की बात करें तो इन दूनों गी partnership लंबे समय तक चलने वाली है इतना पैसा वैसा लग रहा है infrastructure हो रहा है यानि कि लंबे समय तक इनकी partnership जो agreement हो चुका है लेकिन साथ इंडिया को क्या करना इंडिया को जरूरत है this is the important यहाँ पर यह चीज यह ज़रा सा paragraph काफी साथ important है इंडिया को जरूरत है कि इंप्रूव करें अपनी implementation रिकॉर्ड यानि की infrastructure प्रोजेक्ट वगरा इन सब चीजों को जो यह implement करें जो यह सब कहे कहाता यहाँ पर सारे जो sign वगरा करते हैं इन सब को time पर जल देले implement कर जाए साथी साथ यहाँ पर जो पर जो आप देखोगे बहुत काफी सारे प्रोजेक्ट चलने नेपाल स्रीलंका बांगलादेश मैंनमार ठीक है और भी बाकी जगे जहाँ पर इंडिया के प्रोजेक्ट जल कराने की बात हुई है यहाँ फंड देने की बात हुई है तो सबसे बड़ी बात है इस चीज को करके चले ठीक है अगर डिले करता है और यहाँ पर कुछ जो है कॉस्ट के लिए कुछ फर्मिया पर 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 पर्षानी आती है ध्यान रखना पड़ेगा यानि कि इंडिया को इन चीजों के पर ध्यान रखना पड़ेगा साधी साथ कवर करते वे चलना पड़ेगा सारी चीजों को जैसे जैसा है आपर अगर अगरिमेंट वगरा कराई जाती है तो अब यहां पर नेक्स टार्डिकल है हमारा माल स्टोन ऑफ अमलिया यहां पर इतने दिन पर इतने केस थे कोविड-19 के इतने दिन पर इतने हो गए फिर लास्ट जो तीन दिन में अभी अभी डिसेंटली सोलह जुलाई को जो है वन इलि कि यहां पर इतने दिन पर किते किसी थे यह सारी चीज़ें इंपॉर्टन नहीं है बट यहां पर यह एक में थिंग है जो कि इंपॉर्टन है वो जो डेथ जो है रिमेंज लो बट इंडिया को क्या करना चीए वाइरस से लड़ते रहना चीए लेकिन यहां पर यह दिखात करने में ज्यादातर हम लोगों को दिमाग लगाना है अब चलते हैं आगे और देखते हैं क्या-क्या important चीज़ हैं सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह article हमारा at UN Modi calls for a reformed multilaterism यानि Modi जी ने क्या कहा है कि reformed multilaterism चाहिए multilaterism यानि कि बाकी सारी जितनी multi countries के बीच में जो relations होते हैं वो काफिदाद अच्छे हों अगर यह इस चीज़ अच्छे होंगी तो आप दिखोगे एक path एक रास्ता होगा एक sustainable peace चान्ती बनाई रखी जाएगी prosperity जो है इस सब generate हो सकती है एक multilaterism के थुरू यह सब कहाँ पर करा गया है dialogue of ECOSOC ठीक है ECOSOC कहलो यह आप ECOSOC ठीक है नरेन मोदी ने speak करा at the high level of dialogue of ECOSOC बार-बार में बता रहा हूँ अब इसके बारे में चलते हैं जानने के लिए यह है क्या यह हमारा ECOSOC है क्या Economic and Social Council है यह हमारी UN की United Nation की Economic and Social Council Now we will cover it अभी यहाँ पर आपको समझ में आएगा तो यहाँ पर आप देखोगे इसके बारे में ECOSOC यहाँ पर एक one of the six principal organ है United Nation का जो के responsible है इसका काम क्या है जितने भी Economic और Social Fields में यहाँ पर चीज़ें हो उनको coordinate करके चलना उनने साथ में जो है मेल जोल बना के चलना ठीक है Economic और Social Fields में जितने भी हमारी चीज़ें आती है उसके बाद especially यहाँ पर जो 15 specialized agency है साथी साथ 8 functional commission है 8 regional commissions है इन तीनों को ही इन तीनों के बीच में जो है अच्छी तरीके से coordination मना के चलना यहाँ पर इस body का काम है साथी साथ है सबसे important चीज़े है आपर 54 members है 54 members है 54 members कौन कौन से अभी बन बताऊँगा सबसे पहले आपर देखते है यह body form कब हुई 1945 75 years ago यहाँ पर अभी यह body form हुई है और साथी साथ यहाँ पर एक type का principal organ है United Nation का active status है Headquarter is the important thing बार-बार में कहता हूँ Headquarter कहाँ पर है इसका New York United State में President कौन है इसके Headquarter है President Mona Joule अभी यहाँ पर और चीज़े important नहीं है बट अभी देखते हैं हम लोग यहाँ पर 54 members कौन कौन से है आप देख सकते हैं African state 14 यहाँ पर है उसके बाद Asia Pacific state 14 11 है अब चलते हैं आगे और देखते हैं क्या है हमाले important and the next important is यह यहाँ पर important चीज़ क्या है important चीज़ यहाँ पर यह है NHRC ठीक है यहाँ पर किसे जो हमारे वाराव राव हैं इनको भी क्या करा है जेल वागर में डाल दिया गया है क्योंकि यहाँ पर कोरे गाउं के इसको लेकर यहाँ पर कुछ जो है इनका जो include था तो कुछ यहाँ पर इसको लेकर जो है इनको जेल में डाल दिया गया है but this is not so important यहाँ पर यह important नहीं है बट इन्पोर्टन नहीं है वो हमारा NHRC है National Human Rights Commission ठीक है अब यहाँ पर इसने कहा क्या है कि इने shift कर जाए poet को COVID-19 hospital में क्योंकि शायद कोई तबेत वगरा की issue है तो यहाँ पर NHRC ने कहा है तो NHRC important चीज है इसके बारे में आपके लिए जो भी चीज होगी न्यूस पर कोने कोने से ढूंड के लाके दे देंगे ठीक है important चीज़े जित्ती भी होँगी कहां से निकाल दिया यह National Human Rights Commission of India एक statutory public body है जो की constitute करी गई थी 12 October को आई थी 1993 में किसके तहत Under the Protection of Human Rights Ordinance of 28 September 1993 के तहत यहाँ पर यह लाई गई और साथिसा इसका काम क्या है NHRC का जो सबसे main thing आपको याद रखना है वो इसका काम क्या है कि यह जो responsible है ताकि जो human के rights है जो कि हमारे जो rights हमारे हक है उनको protect करके चले उनने secure करके चले उनने promote करके चले ठीक है right relating to life हो गई liberty, equality यह सारी चीज़े यहाँ पर equality हो हमारे भी उचे में liberty हो life से related हमारी स्यारी चीज़े जितनी भी हो जितने भी rights है हक है इन सब को maintain करने का इस body का काम है और जो क्या चीज़े है आप देखोगे यह जो form कब हुई 12 October 1993 को इसका nature क्या है federal law enforcement law अगरा को लागू करने का काम है और headquarter काहाँ पर न्यू डेली में है इस समय आप देख सकते हैं और भी चीज़े क्या है अभी chairman कौन है जस्टे से चल दत्तू यह साज चीज़े इंपोर्टन नहीं है बट हमने cover कर लिया अपना NHRC को अब आगे चलते हैं और देखते हैं इंपोर्टन नहीं के बाद नहीं के बाद ड्राफ्ट ईए आई इई आई ए सारी यहाँ पर अभी सर में दर दरा तो ऐसे ही निकल ला है यहाँ पर environment impact assessment ईई आई ए तो इसने license दिया है for violations ठीक है वाइलेशन करने के आप जो करें है उसके लिए license दिया है अब यहाँ पर बात करें कुछ dilutes की प्रोडेक्शन की जो draft EIA है इसके कुछ अलग से उसके opposite में बात हो रही है आप यहाँ पर देख सकते है कि यहाँ पर आप देखोगे इसका काम क्या है protect करना और environment को protect करना ठीके उसको improve करने का काम है लेकिन यहाँ पर कुछ ऐसा system दिखा नहीं इसके तहर्त कुछ उल्टे सीदे काम हुए है तो उसके regarding यहाँ पर बताया जा रहा है तो सबसे important चीज़े हम लोग EIA के बारे में जान ले environment impact assessment यह है क्या ठीके छोड़ेंगे कुछ भी नहीं तो इसके बारे में मैंने notes डाल दिये थे गए कहां environment impact assessment तो यह है गाईस इतना बड़ा बड़ा नहीं दिखा यह स्थरी biodiversity और environment में आते हैं ठीके यह introduction देखें सबसे पहले तो इसका काम है जितनी भी हमारे environment से related चीज़ें हैं ठीके उसको protect करना उसको promote करना इसका काम है अभी आप देखो कि यानि यह process evaluating like environmental impacts जितने भी होते हैं याप एक projects के थुरू एक developments के थुरू यह सारी चीज़ों को देखना इसका काम है अभी आपको समझ में आने वाला है इसका यहाप एक total एक tool है जो की इस्तमाल करा जाता है जितने भी हमारे social economic impacts है environmental impacts है एक project के उपर पढ़ता है ठीके तो उन चीज़ों को पहले से identify करना prior यानि उसे लगाने से पहले किसी project से लगाने से पहले उसको identify करना उसे पता लगाना हमाले सही रहेगा नहीं रहेगा और अगर खराब रहेगा तो उसके जो adverse impacts रहेंगे उसको कैसे हम कम कर सकता है यह सारा काम है इसका ठीक है इसके जो बुरे impact रहेंगे उसको हम कैसे reduce कर सकते है उसके बाद यहाँ पर यह 1986 में आई यह body अब यहाँ पर इसका importance है कुछ importance एक important चीज़ है तो importance के बारे पढ़ें तो first important क्या है EIA environment impact assessment का यहाँ पर सबसे पहले link है किस चीज़ से environment से साथी साथ जो environmentally safe or sustainable development है उससे related यानि उस चीज़ों को develop करना ठीक है अपने environment को develop करने का काम है साथी साथ यहाँ पर एक cost effective method provide कराती है ताकि जो हमारे projects वगरा है development projects जो आते हैं हमारे ठीक है projects वगरा लगाए जाते हैं ताकि environment को develop करा जाए यह एक method है ताकि जो minimize कर सके एक जो उसको एकर बुरे प्रभाव है तो उसको यहाँ पर कम करा जा सकता है इस body के थुरू क्योंकि यह पहले से यहाँ पर पता लगाएगी पहले से identify करेगी पहले से research करेगी तो पहले से सारी चीज़ा पता चल जाएंगी ठीक है आई सही है लगाना या नहीं उसके बाद यहाँ पर यह enable करता है जो decision maker से ताकि जो analyze कर सके हैं कि यह जो development activities रहेंगी कितनी जादे effective रहेंगी ठीक है कितना जादे effect कर सकती है इस चीज़ के बारे में ध्यान देना अगर जादा effective रहेंगी तो अच्छी तरीक से इस्तमाल करा जाएगा अगर इसके कुछ impacts होंगे तो उसको कम करा जाएगा ठीक है उसका करी जाती है जो यहाँ पर हमारे development plan है उसको मूल्यांकन करने का काम करती है उसके बाद यहाँ पर आप देखोगे जो developmental plan होते है यह सारे काफी जाद environmental sound होते है अगर हम इस से देखें तो EIA अगर यहाँ पर यह जो हमारी body है यह sure करती है जितने भी यहाँ पर developmental plan हो ठीक है जितने भी हमारे plan होंगे यह सारे developmental तो यह सारे जो है प्रकृति से related हो यह नहीं कि यहाँ पर प्रकृति को नुकसान पहुचा रहे हो यह सारी ठीक है तो guys यह सारा हमने cover किया EIA के बारे में तो चलते हैं वापस अपने newspaper के उपर पस हमारा newspaper में अब यहाँ पर next article ही तो आपको पता ही होगा Nepal को explore करनी चाहिए अपनी archaeological site ठीक है क्योंकि अभी यहाँ पर ओली ने जो नेपाल के यहाँ पर Prime Minister ने क्या कहा दिया था कि जो राम जी है वो Nepal से बिलॉंग करते हैं ठीक है तो guys यहाँ पर हम लोगों ने cover कर लिया है पूरा newspaper पूरा newspaper हमने cover कर लिया है from the viewpoint of UPSC अगर आपने अभी तेक चैनल को subscribe नहीं किया है तो नीचे red color का button आ रहा होगा subscribe कर तो कुछ नहीं जाएगा सिर्फ और सिर्फ एक click करके support दिखाना है guys उसके बाद telegram पर आपको notes बगरा दे दी जाते हैं तो telegram पर आप join करके free में सारे notes के benefits उटा सकते हैं तो guys आज के लिए बस इतना ही मिलेंगे आप लोगों से कर आज के लिए bye bye